हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I am sure कि आप लोग जो बहुत ही अमेजिंग होंगे। सो गाइस, आज का जो टॉपिक है वो रहेगा ट्रिपल ए सर्वर से रिलेटेड, क्योंकि मल्टीपल यूजर जो है हमें अपने नेटवर्क डिवाइसेस के लिए जो है क्रिएट करना पड़ता है, फिर छोड़ के चला जाता है यूजर तो फिर उसको डिलीट करना पड़ता है, तो बहुत सारी हमारी जो है टाइम कंज्यूमिंग एक्टिविटीज होती रहती हैं। तो आज जो है इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि किस तरह से ट्रिपल ए का इस्तेमाल करके आप अपने मल्टीपल यूजर्स को जो है सिंगल लोकेशन से मैनेज कर सकते हो। तो जानने के लिए और पूरा प्रैक्टिकल कॉन्फ़िगरेशन देखने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम है manjit सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल tech guru manjit। और आगे बढ़ने से पहले गाइस, पहले मैं आपको बता दूं कि 14, 15 और 16 फरवरी को जो है रात को 7 बजे से लेके 10 बजे तक जो है हमने एक वर्कशॉप रखा है, जिसमें मैं आप लोगों को सीसीटीवी कैमरा और Computer Network के बारे में बहुत ही डिटेल के अंदर करीब 9 घंटे जो है आप लोगों को ट्रेनिंग देने वाला हूं, 100% प्रैक्टिकल। तो अगर आप वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, उस पर क्लिक करके एक सौ ग्यारह रुपए पे करके आप जो है उस वर्कशॉप को ज्वाइन कर सकते हैं।
आज जो है मैं आप लोगों को एक थ्योरेटिकल प्लस प्रैक्टिकल जो है एक सेक्शन करके दूँ, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है हर नेटवर्क इंजीनियर्स के लिए, जब मल्टीपल, क्योंकि आज की डेट में सबसे ज़्यादा आपके जो हैं मैनेजेबल डिवाइसेस ही नेटवर्क के अंदर होते हैं, चाहे फिर वो आपका लोकल एरिया नेटवर्क हो, वाइड एरिया नेटवर्क हो, यानी कि आप किसी आईएसपी के साथ में काम करें या कि आप जो है किसी भी कंपनी के साथ में काम करें। ऐसे में सभी डिवाइसेस को मैनेज करना बहुत ही डिफिकल्ट टास्क होता है। जब हम उन डिवाइसेस को रिमोटली एक्सेस करने की कोशिश करते हैं तो वहां पर किस तरह का कॉन्फ़िगरेशन आपको हेल्प कर सकता है, ठीक है। तो पहले हम यहाँ पे थ्योरेटिकली समझते हैं उस चीज को। सपोज कर लो यहाँ पर आपके पास एक राउटर है, ये राउटर जो है वो आपके एक स्विच के साथ में कनेक्टेड है और यहाँ पे आपके पास कोई कंप्यूटर वगैरह है। तो अब अगर इस कंप्यूटर से आपको वर्चुअली इस स्विच को एक्सेस करना है तब क्या करना होगा, आप आसानी से इसको एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको ये राउटर को एक्सेस करना है तब भी आप आसानी से इसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। अब मान लो कि आप खुद अकेले हो, ठीक है, मान लो कि से फॉर एग्जांपल ये एक है नेटवर्क एडमिन, इसके साथ में एक और टीम मेंबर है। सो ये टीम मेंबर है से फॉर एग्जांपल बॉब, और ऐसे में एक और टीम मेंबर है इसके पास में, और ये टीम मेंबर है से फॉर एग्जांपल जॉन, राइट। अब यहाँ पर छोटा सा नेटवर्क है हमारे पास, तो अब आसानी से ये जो नेटवर्क एडमिन है वो बॉब का यूजर आईडी पासवर्ड और जो जॉन है उसका यूजर आईडी पासवर्ड आसानी से क्रिएट भी कर सकता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और अगर कोई दोनों में से छोड़ के चला जाता है तो आसानी से उसको डिलीट भी कर सकता है। लेकिन इमेजिन कि अगर आपके पास कोई ऐसा लोकल एरिया नेटवर्क है जिसके अंदर आपके पास 50 राउटर हैं, ठीक है, 50 राउटर हैं और 150 स्विचेस लगे हुए हैं आपके पास में, राइट। और उस वक्त आपके पास इस तरह की टीम है, बीइंग अ नेटवर्क एडमिन। अब आप क्या करोगे, अब आपको टोटल यहाँ पे कितने डिवाइस हो गए आपके पास स्विच एंड राउटर मिला के 200 डिवाइस। अब ऐसे में सपोज कर लो अगर कोई एक और टीम मेंबर ज्वाइन करता है, लेट्स से ये एक और बंदा ने ज्वाइन किया और ये है, इस, इसको हम नाम दे देते हैं से फॉर एग्जांपल एक्स वाई जेड। अब ये जो एक्स वाई जेड जिसने ज्वाइन किया है, एक्स वाई जेड ने जिसने ज्वाइन किया है, तो अब क्या होगा, अगर नेटवर्क एडमिन को इन 200 डिवाइसेस के ऊपर में इसकी यूजर आईडी पासवर्ड क्रिएट करना होगा, तब क्या होगा, बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा। और अगर ऐसे में सपोज कर लो बॉब छोड़ के चला गया कंपनी, तब भी उसको नेटवर्क एडमिन को क्या करना पड़ेगा, पूरे 200 डिवाइस से आईडी को रिमूव करने में भी टाइम लगेगा, one by one, one by one करके रिमोटली एक्सेस करना पड़ेगा और फिर उसमें से यूजर आईडी पासवर्ड को डिलीट करना, ये एक बहुत ही बड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, ठीक है। इसीलिए हम जो है यहाँ पर दो तरह के इस चीज से बचने के लिए हम क्या करते हैं, अपने नेटवर्क के अंदर एक सर्वर लगा देते हैं, ठीक है, एक सर्वर लगा देते हैं। उस सर्वर को हम, उस सर्वर के अंदर हम ट्रिपल ए, ठीक है, ट्रिपल ए प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि हम पूरे आपकी जितनी भी लोग आपके डिवाइस हैं लोकल एरिया नेटवर्क के या आपके नेटवर्क के जितने भी डिवाइस हैं, हम उसके साथ में फिर उसको मैप कर देते हैं। और इस कंडीशन में हमें क्या करना पड़ता है, अब यूजर आईडी पासवर्ड हमें सभी डिवाइसेस पे जाके कनेक्ट नहीं करने, हमें क्या करना होता है, सिर्फ एक ही जगह पे ट्रिपल ए सर्वर में लॉगिन करो, वहां पे यूजर आईडी पासवर्ड क्रिएट करो, दैट्स इट। अगर कोई छोड़ के चला गया तो वहीं से आईडी डिलीट कर दो, दैट्स इट। तो ये आपका ट्रिपल ए जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है जब हम मल्टीपल डिवाइसेस को अब मैनेज करने के लिए टीम मेंबर्स के साथ में काम करते हैं, ठीक है। तो ऐसे में अब हमारे पास जो है इसको कॉन्फ़िगर करना है तो कैसे किया जा सकता है, तो कॉन्फ़िगर करने के लिए मैं आपको लेके चलता हूँ पैकेट ट्रेसर पे, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक एक राउटर के ऊपर मैं कॉन्फ़िगर करके दिखाता हूँ। सेम वे आपको सब जगह पे कॉन्फ़िगर करना होता है। सो यहाँ पर मैं ये एक राउटर ले लेता हूँ, एक मैं यहाँ पर स्विच ले लेता हूँ, चलो एक और राउटर ले लेते हैं हम यहाँ पे, लेट्स से ये एक और राउटर हमने ले लिया, ठीक है। दो राउटर ले लिए मैंने, एक स्विच ले लिया और यहाँ पर मैं एक कंप्यूटर ले लेता हूँ जिससे मैं रिमोटली एक्सेस लूँगा, और मुझे यहाँ पे एक सर्वर भी चाहिए जिस पे मैं ट्रिपल ए जो है कॉन्फ़िगर करूँगा। तो इस तरह से जो है मैंने यहाँ पे नेटवर्क डिज़ाइन कर रहा हूँ। तो ये मैंने कंप्यूटर इससे कनेक्ट कर दिया और इसको स्विच को सर्वर से भी कनेक्ट कर दिया और ये जो राउटर है उनको भी जो है इस स्विच के साथ में कनेक्ट कर दिया।
अब ऐसे में अगर मुझे इनको करना है तो क्या करना पड़ेगा, ये सपोज करो इस राउटर के ऊपर मैं जो आईपी एड्रेस दे रहा हूँ वो मैं आईपी एड्रेस दे रहा हूँ one ninety two dot one six dot ten dot one slash twenty four, और इस राउटर के ऊपर मैं जो आईपी एड्रेस मैं दूंगा one ninety two dot one six eight dot ten dot two slash twenty four, और सर्वर के ऊपर मैं हम देंगे one ninety two dot one sixty eight dot ten dot three slash twenty four, और ये जो कंप्यूटर है इसको हम आईपी एड्रेस दे देंगे one ninety two one sixty eight dot ten dot four slash twenty four. ठीक है जी, इस तरह से हम इसको कॉन्फ़िगर करेंगे। अब जो है यहाँ पर इस पे चलते हैं। अब क्योंकि ये जो मैक्सिमम हम लोगों हम लोगों के नेटवर्क्स के अंदर आपके विंडोज सर्वर्स होते हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग ही मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे पहले तो मैं आईपी एड्रेस दे देता हूँ, सभी को कॉन्फ़िगर कर देता हूँ जो भी मैंने रेस्पेक्टिव उनके आईपी एड्रेस बोले हैं। तो 10.4 यहाँ पे रहेगा, गेटवे हम डाल देते हैं और 10.1, तो ये हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। और इसी तरह से आपका राउटर को भी आईपी एड्रेस दे देते हैं पहले। तो राउटर पे चलते हैं और इसको ज़रा कॉन्फ़िगर कर लेते हैं, बिकॉज इनको कॉन्फ़िगर करके फिर आपके ट्रिपल ए के साथ में मैप भी करना है। तो ये है आपका आर वन, ठीक है, इसको मैं कॉन्फ़िगर कर देता हूँ। होस्ट नेम आर वन, यानी कि ये आपका राउटर नंबर वन, इसके अंदर interface F zero slash zero, I P address one ninety two one sixty dot ten dot one, two five five two five five two five five dot zero, no shutdown. ये हमने यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दिया। अभी इसी तरह से सेकंड राउटर पे चलते हैं, यहाँ पर भी जो है हम इसको कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। तो ये राउटर नंबर टू है, एंटर करते हैं, एनेबल करते हैं। Let's go into global configuration, host name R two, ये राउटर नंबर टू कर दिया मैंने इसका नाम, और interface F zero slash zero I P address one ninety two one sixty eight dot ten dot two, two five five two five five two five five dot zero, और इसको कर देते हैं नो शटडाउन। तो ये भी हमने यहाँ पे आईपी एड्रेस दे दिए। तो ये यू कैन सी अब जो हमारे ये हो गए। अब हम चलेंगे सर्वर के ऊपर में। सर्वर में हमारे पास जो है एक फीचर होता है which is called triple A service. अगर किसी के पास नहीं हो तो आप जो है माइक्रोसॉफ्ट से सर उसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से आप इसको इसका पैच जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं। अभी इसके ऊपर सबसे पहले तो मैं आईपी एड्रेस असाइन कर देता हूँ one ninety two one sixty eight dot ten dot three, और गेटवे हमारा जो है यहाँ पे टेन डॉट वन रहेगा। और इसी के साथ जो है मैं यहाँ पे सर्विसेज में जाता हूँ। सर्विसेज में जाके यू कैन सी यहाँ पे रहा ये आपका ट्रिपल ए। अब ट्रिपल ए में जाके मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको सबसे पहले तो ऑन करना है।
फिर जितने आपके डिवाइस हैं नेटवर्क के उनको आपको इसके साथ ऑथेंटिकेट करना है। तो क्लाइंट का नाम, तो से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कर देता हूँ आर वन, क्लाइंट का आईपी एड्रेस 192.168.10.1, फिर उसका एक सीक्रेट, सीक्रेट का यानी कि आप एक कोई भी पासवर्ड डिसाइड कर सकते हो, जो पासवर्ड आपके इस राउटर को एक्सेस करने करते वक्त जो है आपका इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक है जी। तो सीक्रेट में से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डाल देता हूँ admin at the rate one two three. ठीक है जी, ये पासवर्ड जो है मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब अगर विंडोज सर्वर है तो वहां पे रेडियस इस्तेमाल होता है, लेकिन इसी तरह के जो है ट्रिपल ए के लिए आपके सिस्को के भी होते हैं राउटर्स सर्वर्स, जिसके ऊपर में हम टकास का इस्तेमाल करते हैं, बट विंडोज में हम सब आपका रेडियस यूज करते हैं। ये मैंने यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दिया। इसी तरह से मेरा सेकंड डिवाइस जो है वो क्या है, आर टू है, उसका आईपी एड्रेस क्या है, तो उसका आईपी एड्रेस है टेन डॉट टू और उसका सीक्रेट, इसका भी मैं सेम कर देता हूँ admin at the rate one two three और इसको भी मैं ऐड कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर आप जितने आपके यूजर आईडी हैं वो आप यहाँ पे क्रिएट करोगे। अब यहाँ पे मैं कर देता हूँ से फॉर एग्जांपल एडमिन, ठीक है, जो नेटवर्क एडमिन है उसका, और उसका पासवर्ड एडमिन 123 ऐड कर दिया। बॉब है सेकंड टीम मेंबर बॉब, उसका पासवर्ड बॉब 123, ठीक है, ये दो क्रिएट कर दिए। अब जो है इसको हम करते हैं बंद। अब हमने क्या करना है, ये जो दोनों आपके राउटर्स हैं इनको हमने क्या करना है, ऑथेंटिकेट करना है इस ट्रिपल ए के साथ में। तो पहले तो इस राउटर पे चलते हैं। ठीक है, इस राउटर पे जाके कुछ बेसिक कॉन्फ़िगरेशन सबसे पहले हमें करने होते हैं, यानी कि जब भी हम रिमोटली एक्सेस करते हैं तो आपको क्या करना पड़ता है, उसका जो प्रिविलेज मोड है उसके भी पासवर्ड डालना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे सीक्रेट पासवर्ड डाल देता हूँ जीत वन टू थ्री। ठीक है, अब इसके बाद मुझे यहाँ पर अगर सपोज कर लो कि आपका जो सर्वर है, जो ट्रिपल ए सर्वर है, वो आपका डाउन हो गया, एक्स वाई जेड रीजन की वजह से डाउन हो गया, तो आप क्या चाहते हो कि आपका जो डिवाइस है वो आपको इमीडिएटली कहीं से रिमोटली एक्सेस करना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक मास्टर यूजर आईडी पासवर्ड सबके ऊपर में क्रिएट कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे ऐसे फॉर एग्जांपल डाल देता हूँ यूजर आईडी is manjit, ठीक है, और इसके बाद मैं इसका पासवर्ड डाल देता हूँ जीत वन टू थ्री, ठीक है, ये मैंने पासवर्ड डाल दिया। ये मेरा मास्टर यूजर आईडी पासवर्ड है जो मैं सबके ऊपर में कॉन्फ़िगर करूँ। अब मुझे इसको ट्रिपल ए के साथ में ऑथेंटिकेट करना है, तो मैं व्हाट आई डू इज, पहले तो मैं इसका मॉड्यूल एक्टिवेट करूंगा विच इज ट्रिपल ए, फिर यहाँ पे न्यू मॉडल, इसके बाद जो है ये जो कमांड है ये आपकी एनेबल करती है ट्रिपल ए सर्विसेज को आपके networking डिवाइस के ऊपर में। अब हम जो है यहाँ पे क्या कर रहे हैं, रेडियस सर्वर का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो रेडियस सर्वर जो है होस्ट है, यानी कि उसका आईपी एड्रेस क्या है आपका, तो उस सर्वर का हमारा आईपी एड्रेस है विच इज टेन डॉट थ्री, है ना। एक बार चेक कर लेते हैं, टेन डॉट थ्री है, तो ये हमने टेन डॉट थ्री एंटर कर दिया। वापस से हम यहाँ पे रेडियस सर्वर लिखेंगे और अब हम यहाँ पे की क्रिएट करेंगे। तो की हमने वहाँ पे क्या डाली है उसके लिए, तो हमने की डाली थी secret admin at the rate one two three, तो ये उसको ऑथेंटिकेट करने के लिए हो गया, ठीक है। अब हमने इसके ऊपर में पॉलिसी इंप्लीमेंट करनी है। पॉलिसी यानी कि अगर इसके पास रिमोटली एक्सेस करने के लिए अगर कोई कमांड आती है तो सबसे पहले क्या करे, फिर क्या करे, राइट। तो चलिए अभी यहाँ पे वो पॉलिसी इंप्लीमेंट करेंगे। पॉलिसी इंप्लीमेंट क्या करना है, आपको यहाँ पे लिखना है ट्रिपल ए, ठीक है, ट्रिपल ए ऑथेंटिकेशन, ठीक है, ट्रिपल ए ऑथेंटिकेशन। इसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन, ठीक है। उसके बाद आपको एक कोई ग्रुप पॉलिसी का एक ग्रुप डाल क्रिएट करना है, तो ग्रुप का नाम हम दे देते हैं एबीसी, और ये आपका क्या है, ग्रुप है। अब जब भी कोई कमांड आए तो ये उसको सबसे पहले कहाँ पे लेके उस रिक्वेस्ट को कहाँ पे, यूजर आईडी पासवर्ड जो भी इसके पास आए वो यूजर आईडी पासवर्ड ये कहाँ पे चेक करे, रेडियस के ऊपर। अगर रेडियस के ऊपर उसको नहीं मिलता है तब वो कहाँ पे करे, लोकल मेमोरी के अंदर, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे पॉलिसी इंप्लीमेंट कर दी। अब हम इसको वर्चुअली एक्सेस करने के लिए हम क्रिएट करेंगे लाइन V T Y zero two four, ठीक है, जीरो टू फोर। अब इसके बाद जो है हम यहाँ पे करेंगे लॉगिन ऑथेंटिकेशन, और उसके बाद आपका एबीसी, जो भी हमने यहाँ पे ग्रुप का नाम क्रिएट करा वही यहाँ पे नाम आपका रहेगा। तो ये हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया। सेम वे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सेकंड जो राउटर है उसके ऊपर में भी सेम कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। तो अभी हम दूसरे पे चलते हैं, राउटर नंबर टू पे। Let's go into global configuration, enable, और इसके बाद जो है यहाँ पे हम पास एक सीक्रेट जीत वन टू थ्री, और उसके बाद यूजर नेम manjit और पासवर्ड जो है जीत वन टू थ्री, ये मैंने क्रिएट कर दिया। इसके बाद ट्रिपल ए, ठीक है, और न्यू मॉडल एंटर, ये हमने एनेबल कर दिया। देन आपका रेडियस सर्वर होस्ट कौन सा है आपका one ninety two one sixty dot ten dot two और सॉरी टेन डॉट थ्री, और इसके बाद वापस से अगेन रेडियस सर्वर की क्या है हमने डाली इसकी admin at the rate one two three, ठीक है। इसके बाद जो है हमने पॉलिसी क्रिएट करनी है, that is triple A authentication, फिर आपका प्रोसेस लॉगिन और ग्रुप एबीसी, और यहाँ पे ग्रुप का नाम दे देते हैं। और उसके बाद आपका जो है पहले रेडियस को चेक करे, अगर वहाँ नहीं मिलता लोकल मेमोरी को चेक करे। फिर आपका लाइन वी टी वाई ज़ीरो से फोर, और इसको जो है हमने प्रोसेस करना है लॉगिन ऑथेंटिकेशन, और आपका ग्रुप का नाम दैट इज ए बी सी। तो ये आपका हमने सेट कर दिया। अब इस कंप्यूटर से हम जो है इसको एक्सेस करके देखेंगे। तो चलते हैं यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट पे। तो मैं इसको टेलनेट करके देखता हूँ, राइट, टेलनेट। तो पहले मैं ये एक सर्वर को एक्सेस करता हूँ one ninety two dot one sixty dot ten dot one, एंटर करते हैं, it is asking me to put user name. तो अभी यहाँ पे राउटर नंबर वन के ऊपर में बॉब नहीं क्रिएट किया मैंने, राइट। तो Bob password Bob one two three enter करते हैं। तो ये मैंने एंटर कर दिया, ये मैंने एंटर कर दिया यहाँ पे, ठीक है। तो अभी फर्स्ट टाइम डेटा ट्रांसमिट हो रहा है तो ज्यादा टाइम लग सकता है। You can see router number one मुझे एक्सेस हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पे इसको मैं एनेबल करके एंटर करता हूँ तो पासवर्ड जो आपका जीत वन टू थ्री एंटर करते हैं तो you can see privilege mode पे आ गए। अब अगर मैं यहाँ पे शो यूजर्स करके दिखाऊं एंटर करके, तो यू कैन सी यहाँ पे आपका बॉब से हमने लॉगिन कर रहा है, ठीक है। यूजर नेम क्या लिख के आ रहा है यहाँ पे, बॉब के जरिए हमने यहाँ पे एक्सेस किया। कहाँ से किया, टेन डॉट फोर से। तो ये जो है आपका यहाँ पे पूरा डिटेल हमें दिखाई दे रहा है। अब ये बॉब अगर यहाँ से एक राउटर को एक्सेस कर रहा है तो यहाँ से दूसरे को एक्सेस करना है तो यहाँ से एग्जिट करते हैं, वापस टेलनेट करते हैं तो सेकंड राउटर का आईपी एड्रेस क्या है आपका टेन डॉट टू, एंटर करते हैं, user name Bob, password Bob one two three enter करते हैं। तो ये आपका जो है पहले रिक्वेस्ट गई राउटर के पास, राउटर से अब ये जाएगी आपके ट्रिपल ए सर्वर के पास, ट्रिपल ए सर्वर उसको ऑथेंटिकेट करके वापस रिप्लाई करके देगा आपके राउटर को। और ये you can see same user ID password से राउटर नंबर टू भी एक्सेस हो चुका है। एनेबल करते हैं, पासवर्ड जीत वन टू थ्री। तो यहाँ पर भी अगर मैं आपको शो यूजर्स करके दिखाऊं तो यू कैन सी बॉब से एक्सेस किया हमने, और यहाँ पे जो आपका डिवाइस है जिससे हम लोग एक्सेस करें यानी कि ये कंप्यूटर का आईपी एड्रेस दैट इज टेन डॉट फोर। अब अगर मैं यहाँ से जॉन के जरिए मेरे को जॉन मेरी टीम में ज्वाइन किया तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे ट्रिपल ए में जाऊंगा और यहाँ पे जाके जॉन क्रिएट कर देता हूँ। User ID John, password John one two three और इसको मैं ऐड कर देता हूँ। इतना सिंपल है, मुझे कहीं पे जाके क्रिएट नहीं करना है। ये मैंने क्रिएट कर दिया। अब मैं वापस से कंप्यूटर पे जाता हूँ। अब मैं यहाँ से बॉब से एग्जिट करता हूँ और अब मैं वापस से यहाँ पे जो है टेलनेट करता हूँ, ठीक है। टेलनेट टेन डॉट टू को ही एक्सेस करना चाहता हूँ, अब जॉन से मैं एक्सेस करना चाहता हूँ। तो पासवर्ड जॉन वन टू थ्री एंटर किया तो you can see router number two access हो चुका है, ठीक है। एनेबल करते हैं, पासवर्ड जीत वन टू थ्री एंटर करते हैं, शो यूजर्स करते हैं तो यू कैन सी अब जॉन ने जो है यहाँ पे एक्सेस किया है। अब ये दोनों यूजर जो हैं वो आपके सभी डिवाइस को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अब सपोज कर लो कि बॉब ने आपके यहाँ से छोड़ दिया तो you can remove Bob from triple A server. अब यहाँ से रिमूव कर दिया तो अब बॉब जो है वो आपका एक्टिवेट नहीं होगा। तो मैं यहाँ से एग्जिट करता हूँ और वापस बॉब से आपको लॉगिन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे टेलनेट करते हैं तो यहाँ पे Bob enter Bob one two three enter करते हैं। यू कैन सी हमें लिख के आ गया invalid login because triple A ने उसको ऑथेंटिकेट नहीं किया है।
ठीक है जी। अब अगर आपका ट्रिपल ए बंद भी हो जाता है, ठीक है, तो मैं यहाँ से इसकी क्या करता हूँ, यहाँ पे जो केबल है उसको रिमूव कर देता हूँ। ये मैंने केबल रिमूव कर दी। अभी आपका ट्रिपल ए जो है ऑथेंटिकेट नहीं कर सकता, ठीक है ना। तो अब अगर मैं जॉन से भी एक्सेस करने की कोशिश करता हूँ, तो जॉन से भी अगर मैं एंटर करता हूँ यूजर नेम और password John one two three enter करता हूँ, तो ये जॉन से भी, क्योंकि अब ट्रिपल ए सर्वर जो है वो आपके नेटवर्क के अंदर कनेक्टेड नहीं है या उसके अंदर कोई इशू आ गया है, तो ये उससे ऑथेंटिकेट नहीं करेगा, राइट। लेकिन अगर मुझे अभी इस राउटर नंबर टू को या राउटर नंबर वन को एक्सेस करना है जब मेरा triple A server local area network में फेल हो चुका है, यू कैन सी यहाँ पे लिख के आ गया आपके पास invalid IP, invalid login invalid. तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मेरा जो master user ID password create किया था, तो यूजर आईडी क्या किया था मैंने manjit, और उसका पासवर्ड डाला था मैंने यहाँ पे Jeet one two three enter, sorry Jeet one two three enter करते हैं। <clears throat> अब ये चेक करेगा कि यहाँ पे जो पासवर्ड है वो ट्रिपल ए सर्वर के पास में है। अब ट्रिपल ए रिप्लाई नहीं देगा तो अब ये क्या करेगा, राउटर की लोकल मेमोरी को रीड करेगा और उसके अंदर जो चेक करेगा, अगर उसके अंदर मिल जाता है तो ये उसको ऑथेंटिकेट कर देगा, अगर ये उसके अंदर नहीं मिलता है तो ये ऑथेंटिकेट नहीं करेगा। यू कैन सी इसको पहले इसने ट्रिपल ए को किया, नहीं मिला रिप्लाई, फिर इसने लोकल मेमोरी चेक करी और इसको रिप्लाई मिल गया और इसने मुझे यहाँ पे एक्सेस करने दे दिया। तो ये मैंने पासवर्ड डाल के एंटर करता हूँ। अब अगर यहाँ पे मैं शो यूजर्स करके दिखाऊं, नाउ यू कैन सी यहाँ पे यूजर नेम क्या है, manjit. तो ये जो प्रोसेस है ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है हर नेटवर्क इंजीनियर के लिए, और क्योंकि आज की डेट में हर जगह पे हमें मैनेजेबल डिवाइस मिलते हैं और इसी तरह से जो है ट्रिपल ए रेडियस सर्वर का इस्तेमाल करके हम लोग जो है ऑथेंटिकेशंस जो है आपका काम करवा सकते हैं। तो मल्टीपल डिवाइस को हम बहुत आसानी से मैनेज कर सकते हैं। इसमें क्या होगा कि आप अगर बीइंग अ नेटवर्क एडमिन काम कर रहे हो तो आपके पास जो है कोई भी वर्कलोड नहीं रहेगा, आपको सिर्फ सर्वर पे लॉगिन करना है, क्रिएट करना है और सारे डिवाइस उस यूजर आईडी, उस पर्टिकुलर यूजर को राइट्स मिल जाएंगे एक्सेस करने के। ठीक है जी। तो ये है आपका ट्रिपल ए जो कि आज मैंने आपको कॉन्फ़िगर करके दिखाया।
आई होप गाइस कि आज का ये जो वीडियो मैंने आपको बताया, पूरा प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दिखाया, ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक एंड शेयर कर दें और वर्कशॉप ज्वाइन करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, क्लिक करें और ज्वाइन करें। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जरूर कर देना।